हे गाइस, स्वागत है आप सभी का Bhatner IAS में। मेरा नेम है Richa. Good evening all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो चलिए, कल की क्लास में हमने ऑर्बिट्स के बारे में पढ़ा था एंड उसके टाइप्स के बारे में पढ़ा। आज हम सन सिंक्रोनस ऑर्बिट्स, कुछ ऑर्बिट जो बचे हुए हैं उनके बारे में देखेंगे। फिर उसके बाद हम अपना जो लेक्चर है वो मूव करेंगे आगे की कहानी। तो आगे की कहानी क्या होगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी प्रेप टुडे के बारे में जान लीजिए कि प्रेप टुडे क्या है। प्रेप टुडे एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप सभी को एसएससी एग्जाम से रिलेटेड सभी वीडियोस मिल जाएंगे। वीडियोस में क्या क्या होगा, मैथ्स के वीडियो होंगे, रीजनिंग के होंगे, इंग्लिश के होंगे एंड करंट अफेयर्स से रिलेटेड वीडियोस आप सभी को मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप सभी ने अपना प्यार Bhatner IAS को दिया है, दे रहे हैं और उम्मीद है आगे भी देंगे, वैसे ही हम आप सभी से उम्मीद करते हैं कि आप प्रेप टुडे को भी देंगे। चलिए शुरू किया जाए आज का सेशन। तो आज हमें सन सिंक्रोनस ऑर्बिट के बारे में पहले देखना है, जिसे एसएसओ बोला जाता है, यानी सूर्य तुल्यकालिक कक्षा। एसएसओ होता क्या है, तो यानी जो है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट। तो चलिए देखना चालू करते हैं कि सन सिंक्रोनस ऑर्बिट क्या है। फिर उसके बारे में कुछ, उसके बाद कुछ और भी जो टॉपिक्स बचे हुए हैं उनके बारे में भी देखेंगे। यानी सूर्य समकालिक कक्षा भी बोला जाता है और सूर्य तुल्यकालिक कक्षा भी बोला। ये बेसिकली जो है ये ध्रुवीय कक्षा, जो ध्रुवीय कक्षा होती है ना, ध्रुवीय कक्षा का ही एक टाइप होता है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, जिसमें जो सुदूर संवेदी उपग्रह होते हैं उनको स्थापित किया जाता है। और बेसिकली अगर हम सन सिंक्रोनस ऑर्बिट की बात करते हैं ना, तो सन सिंक्रोनस ऑर्बिट की एक बहुत ही अच्छी विशेषता ये होती है कि जिस भी उपग्रह को इसमें लाई किया जाता है यानी स्थापित किया जाता है, वो उपग्रह हमेशा पृथ्वी के सूर्य द्वारा प्रकाशित जो क्षेत्र होता है उसी पर रहता है। यानी इस कक्षा में जो सूर्य तुल्यकालिक कक्षा है, इस कक्षा में जो उपग्रह हैं वो पृथ्वी के प्रकाश और अंधकार के रेखा को ठीक ऊपर, जो रेखा होती है उसके ठीक ऊपर मूवमेंट करते हैं, यानी ठीक उसके ऊपर जो है वो चक्कर लगाते हैं। सूर्य तुल्यकालिक कक्षा एसएसओ जो है ये एक ऐसी भूकेंद्रिक यानी जियोसेंट्रिक कक्षा होती है जिसकी ऊंचाई और झुकाव वो एक इस प्रकार से संयोजित होते हैं कि उनमें यानी एक इस तरीके से लाई करते हैं, इस तरीके से फिक्स होते हैं कि उसमें जो भी स्थित उपग्रह होते हैं वो हमेशा यानी सदैव जो है वो सूर्य के प्रकाश का ही सामना करते हैं। इसीलिए इसे जो है वो सन सिंक्रोनस ऑर्बिट बोला गया। यानी यहाँ पे जो सन होता है वो क्या करता है, सन जो है वो फादर के रूप में कार्य करता है, पिताजी के रूप में एक बड़े की भूमिका में कार्य करता है।
वास्तव में एक ही प्रकार की निम्न भूकक्षा जो है वो लियो ही होती है। जो ये कक्षा जो है ये ठन सुदूर संवेदी यानी रिमोट सेंसिंग उपग्रह जो है, रिमोट सेंसिंग उपग्रहों के लिए एक विशेष रूप से कार्य करने का काम करती है। साथ ही जो भी दृश्य जो है वो अवरक्त प्रकाश का प्रयोग करते हुए पृथ्वी की सतह पर जो है वो इमेजिंग करने का कार्य करते हैं। यानी जो भी उपग्रह यानी जो सन सिंक्रोनस Orbit जो होते हैं वो इन्हीं उपग्रहों को इन रेखा पर बनाए रखने के लिए जो है वो हर दिन कक्षा में एक सूक्ष्म परिवर्तन, कुछ चेंजेस जो है वो करने पड़ते हैं। अगर हम डिग्री की बात करते हैं तो लगभग एक डिग्री जो है वो हर दिन चेंजेस करने पड़ते हैं और ये परिवर्तन जो है वो पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके होने के कारण किया जाता है। आप सभी को पता है कि जो अर्थ है वो थोड़ी सी झुकी हुई है, टिल्टेड है। आप सभी ने ज्योग्राफी तो पढ़ी होगी ना, अगर नहीं पढ़ी है तो कोई बात नहीं, आपकी जो दिव्या मैम हैं तो उनके क्लासेस को आप जाइए, एक्सप्लोर करिए एंड उन्हें वॉच करिए। तो वो जो है वो आपको अर्थ के बारे में मुझसे बहुत अच्छे से इंफॉर्मेशन दे पाएंगी, क्योंकि ये उनका सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट में उनको अपने महारत हासिल है। तो कोई भी सब्जेक्ट का जो टीचर होता है वो आपको ज़्यादा अच्छे से बता पाता है। खैर मैंने यहाँ पर आपको जितना जानना ज़रूरी था उतना मैंने आपको बता दिया कि ये थोड़ा सा हर दिन, क्योंकि आपके मन में क्वेश्चन आ सकता था ना कि अच्छा ये बताइए मैम कि हर दिन चेंजेस करने की क्या आवश्यकता है। आपने तो कहा कि इसकी बहुत अच्छी खूबी ये है कि डेली जो है यानी सदैव जो है वो सूर्य का प्रकाश का सामना इसमें जो स्थित उपग्रह होते हैं वो करते हैं। तो हर दिन अगर थोड़ा-थोड़ा चेंजेस होंगे तो एक दिन इतना नहीं झुक जाएंगे कि सूर्य का प्रकाश नहीं होगा। तो आप सभी को पता है कि सूर्य का प्रकाश जो है वो चारों तरफ है, तो किसी भी तरफ वो मूव कर जाएं सूर्य का प्रकाश उन पर आएगा ही। और हर दिन थोड़ा-थोड़ा झुकने का रीज़न ये है कि पृथ्वी खुद ही अपने अक्ष पर थोड़ी सी झुकी हुई है और इसी कक्षा में स्थापित होने के कारण यानी सन सिंक्रोनस Orbit जो कक्षा है उसमें स्थापित जो सुदूर संवेदी उपग्रह होते हैं उनकी भी क्षमता बढ़ जाती है, क्योंकि ये भी हमेशा जो है वो सूर्य प्रकाशित क्षेत्र जो होते हैं वहीं पर बने रहते हैं। सन सिंक्रोनस Orbit इस तरीके से मूव करते हैं, ये हमारा अर्थ है। और ये जो ये लाइन आपको दिख रही है ना, ये वो ऑर्बिट्स हैं जो हमेशा इस तरीके से, अब ये यहाँ पे अगर मैं इसे आपको डायग्राम यहाँ पे ये मान लीजिए ये अर्थ है, इस तरीके से ये मूव पूरा जो है ये इसी तरीके से यहाँ पे ये मूव करते हैं, जो कि सूर्य तुल्यकालिक कक्षाएं हैं ये ध्रुवों के ऊपर से होकर गुजरती हैं, इसीलिए इन्हें सूर्य तुल्यकालिक ध्रुवी या एसपीओ भी जो है वो इसीलिए कहा जाता है। क्लियर हुआ? अब उसके बाद नेक्स्ट है जीटीओ यानी जियो सिंक्रोनस यानी तुल्यकालिक स्थानांतरण कक्षा। तो चलिए इसे देखते हैं कि ये क्या है, ये किस तरीके से वर्क करती है। फिर उसके बारे में कुछ और भी ऑर्बिट्स बचे हुए हैं। एंड इसे जो है जीटीओ बेसिकली ये जो निर्दिष्ट भूतुल्यकालिक कक्षा या फिर भूस्थैतिक कक्षा जो है, ये कम ऊंचाई पर स्थित एक प्रकार की अति दीर्घ वृत्ताकार कक्षा होती है, जहाँ पर उपग्रहों को जो है वो प्रमोचन यान की सहायता से पहुँचा दिया जाता है। और यहाँ पर जो इनका झुकाव कोण जो होता है वो लगभग जो है वो शून्य के आसपास ही होता है। इनकी ऊंचाई की लगभग बात की जाए तो थर्टी सिक्स थाउज़ेंड किलोमीटर के आसपास जो है वो इनकी ऊंचाई होती है। इसी के बाद जो है वो थ्रस्ट की मदद से ही इन्हें निर्दिष्ट कक्षा में स्थापित किया जाता है। जो थ्रस्ट, आप थ्रस्ट के बारे में ऑलरेडी बता चुकी हूँ ना, फ्यूल्स वगैरह के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो उन्हीं की सहायता से जो है वो इन्हें स्थापित कर दिया जाता है। तो क्लियर हुआ कि इन्हें जो है ये किस तरीके से। उसके बाद एक और तरीके का मैंने आप सभी को Orbit बताया था, ट्रांसफ़र Orbit. ये मत समझना कि इस Orbit का ट्रांसफ़र हो गया है। ये ट्रांसफ़र Orbit किस तरीके से कार्य करते हैं, इन्हें जो है स्थानांतरण कक्षा, हिंदी में स्थानांतरण, यहाँ पे जो है वो कोई भी Orbit है उसका स्थानांतरण नहीं हो रहा है। तो आखिर होता क्या है, जो भी स्थानांतरण कक्षा, जो ये Orbit होते हैं, जो भी इनकी निर्दिष्ट कक्षा होती है, निर्दिष्ट कक्षा से कम ऊंचाई पर होते हैं, जहाँ पर उपग्रह जो होते हैं, उपग्रह को प्रमोचन यान के द्वारा ही पहुँचा दिया जाता है। जो भी उपग्रह ट्रांसफर Orbit में पहुँचाने हैं तो उन्हें प्रमोचन यान के द्वारा पहुँचा दिया जाता है। और स्थानांतरण कक्षा के इस बिंदु से निर्दिष्ट कक्षा के जो बीच की दूरी होती है उसे जो है वो उपग्रह, जो भी उपग्रह होते हैं वो अपनी कक्षीय ऊंचाई को बढ़ाकर, जो ड्यूरेशन होता है उसे क्या करते हैं, एक्सपेंड करके, बढ़ा करके पूरी करते हैं, जिसके लिए जो उपग्रह है उसमें उपस्थित जो ईंधन और मोटर जो है उसी का प्रयोग इसके लिए किया जाता है। ये किस तरीके से होता है, जैसे कि आप इस तरीके से देख सकते हैं, में सर्कल बहुत अच्छे से नहीं बना है। यहाँ पे जैसे कोई Orbit है तो इसे लेके जाया जा रहा है इस थ्रू। अगर यहाँ तक की हाइट देखें तो लगभग के अंदर की बात करें तो लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड किलोमीटर की होती है। और जैसे ही ये मूव कर जाएगा तो लगभग जैसे ही यहाँ पे पहुँचता है तो इसकी ऊंचाई जो है वो थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर के अप्रॉक्स की जाती है। इसे किसके द्वारा लेकर जाया जाता है, जीएसएलवी के द्वारा लेकर आए लेकर आए जाया जाता है उपग्रहों वगैरह को। तो इस तरीके से यहाँ पर इनका स्थानांतरण जो है वो किया जाता है। उम्मीद है कि बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से इनका झुकाव है या जो इन्हें पहुँचाया जाता है वो किस तरीके से पहुँचाया जाता है।
तो नेक्स्ट है प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी यानी लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी। सो चलिए लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी के बारे में जानते हैं कि एक्चुअली में लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी होती क्या है, किस तरीके से वर्क करती है। देखिए, जब हम लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो उपग्रहों को क्या करने के लिए, उनकी कक्षा में स्थापित करने के लिए, जो भी हम उपग्रह लेकर जाते हैं यहाँ से लॉन्च किए जाते हैं तो उनको उनकी कक्षा में स्थापित करना है ना, तो उसके लिए क्या ज़रूरत होती है, या तो हमें रॉकेट की या फिर उपग्रह उपग्रह प्रक्षेपण यान की आवश्यकता होती है। क्यों, कैसे? देखिए, मान लीजिए कि यहाँ से कोई भी हमने जो है वो उपग्रह वगैरह बनाया, कुछ भी किया, कोई भी सैटेलाइट वगैरह का निर्माण किया या कुछ भी किया, तो अब उसके लिए कोई ना कोई तो व्हीकल चाहिए ना जो अंतरिक्ष में लेकर जाए, और कोई ना कोई ये तो ऐसी टेक्नोलॉजी चाहिए ना जो वहाँ पर उन्हें जो है वो स्थापित कर दे। तो यही यान जो है ये तेज गति से यात्रा करके पूर्व निर्धारित कक्षा में उपग्रह को स्थापित कर देता है। तो अगर हम उपग्रहों को बात, उपग्रहों की बात करते हैं तो जो उपग्रह होते हैं उनके कक्षा में स्थापित करने के लिए रॉकेट उपग्रह प्रक्षेपण यान की आवश्यकता होती है। साथ ही ये यान जो है ये तेज गति से यात्रा करके जो टाइम पीरियड डिसाइड किया गया है तो उस टाइम पीरियड से पहले ही कक्षा में उपग्रह को स्थापित कर देते हैं। प्रक्षेपण यान जो है ये न्यूटन की गति के तीसरे नियम के बेसिस पर कार्य करते हैं। आप सभी को पता होगा कि न्यूटन का जो थर्ड लॉ है, जो न्यूटन का स्पीड का थर्ड लॉ है, उस बेसिस पर कार्य करते हैं। प्रक्षेपण यान जो होते हैं, प्रक्षेपण यान में प्रणोदक यानी प्रक्षेपण यान का ईंधन की आवश्यकता होती है ना, तो जब भी हम प्रणोदक कहेंगे तो आपको क्या समझना है कि जो प्रक्षेपण यान जो जा रहा है, तो जैसे हम भी कार्य करते हैं, दिन भर कार्य करने के लिए हमें भी खाना पानी दाना पानी की आवश्यकता होती है ना, तो सेम वैसे ही कोई भी व्हीकल जाएगा तो उसमें भी कुछ ना कुछ तो उसे भी खाना पानी चाहिए ना, तो उसका ईंधन ले ज, ले जाने का कार्य करता है। प्रक्षेपण यान में प्रणोदन के दहन के द्वारा जो गैसें उत्पन्न होती हैं वो नीचे की ओर गति करती हैं, जिसी की प्रतिक्रिया के कारण जो प्रक्षेपण यान है वो ऊपर की ओर गति करता है। और मान लीजिए कि अगर जो है वो दहन के द्वारा जो उत्पन्न जो गैसें हैं अगर वो नीचे की ओर मूव ना करें, नीचे की ओर गति ना करें, तो फिर कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। इसके साथ ही साथ यान जो है ये दहन के लिए आवश्यक ऑक्सीकरण एजेंट भी अपने साथ ही लेकर चलता है। और प्रणोदक का चुनाव जो है वो प्रति इकाई द्रव्यमान ऊर्जा प्रदान करने की क्षमता, आयतन और संग्रहण तथा परिवहन की सुविधा के आधार पर किया जाता है। यहाँ पे बेसिस चुना जाता है, उसी बेसिस के हिसाब से जो है यहाँ पर कार्य करते हैं। अगर हम देखें कि यहाँ पर जो गैसें उत्पन्न होती हैं तो गति तो यहाँ पर मिलती ही है, लेकिन जैसे सामान्यतः अगर हम बात करते हैं द्रव्य प्रणोदक जो हैं ये ठोस प्रणोदकों की अपेक्षा प्रति इकाई द्रव्यमान अधिक ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, ज़्यादा ऊर्जा इनके द्वारा उत्पन्न की जाती है। साथ ही हाइड्रोजन जो है वो प्रति इकाई द्रव्यमान सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। जो हाइड्रोजन होता है तो वो हर इकाई, हर यूनिट में जो है वो हर यूनिट इकाई द्रव्यमान सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। लेकिन इसका भंडारण जो है वो हाइड्रोजन जो है ये काफ़ी ज़्यादा द्रव्यमान प्रोड्यूस करता है, ऊर्जा प्रदान करता है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम कहीं ना कहीं ये है कि इसका भंडारण और जो प्रयोग करना, जो प्रोसेस है वो प्रोसेस इसका काफ़ी ज़्यादा जटिल है। और इसके उल्टा अगर ठोस प्रणोदकों का भंडारण जो है, अगर ठोस प्रणोदकों की बात करते हैं, यहाँ पर जो आ, बात की गई जो जो ठोस प्रणोदक होते हैं तो ठोस प्रणोदकों का जो भंडारण और जो यूज़ करना होता है वो अगर इनके अपेक्षा जो है वो काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। अगर सामान्य रूप से प्रक्षेपण यान के बारे में बात करते हैं तो सामान्य रूप से जो प्रक्षेपण यान है इसमें कई चरण होते हैं और एक हर चरण में समान ईंधन का प्रयोग किया जाता है। साथ ही में सबसे निचले चरण में जो है वो ठोस प्रणोदक का उपयोग किया जाता है। जो सबसे जो निचला चरण होता है, अभी मैं डायग्राम बनाकर बताऊंगी आप सभी को कि किस तरीके से कार्य करता है। तो उसमें जो सबसे निचला चरण होता है तो उस जो है वो ठोस प्रणोदकों के रूप में कार्य करता है। प्रणोदक को याद रखिए कि जब भी, या अगर मैं कोई कोई बार जो है वो प्रोपेलेंट सिस्टम बोलूँ ना तो आप समझ लीजिएगा कि हम जो है वो किसकी बात कर रहे हैं, प्रणोदक की बात कर रहे हैं। तो प्रणोदक को जो इंग्लिश में है वो प्रोपेलेंट बोला जाता है। तो प्रोपेलेंट जो है वो रॉकेट के ईंधन के रूप में यूज होने वाले पदार्थ होते हैं और इन्हें जो है वो तकनीकी भाषा में प्रोपेलेंट को प्रणोदक कहा जाता है। अब इनका एक पाथ तो डिसाइड किया जाता है ना, हमें जैसे ही कहीं भी जाना होता है तो हम क्या करते हैं, अगर हमें रास्ता पता है तो हमें पता होता है किस किस गली से होकर जाना है। बट मान लीजिए कि अगर हमें रास्ता नहीं पता है, हमें ये पता ही नहीं है कि हमें किस गली से होकर गुजरना है, तो आज के टाइम पीरियड में मैप इतने ज़्यादा आ चुके हैं कि हम मैप का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो सेम वैसे ही कोई भी Orbit को अपनी कक्षा में स्थापित करने के लिए जो है वो प्रक्षेपण स्थल का चुनाव जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि हमें जो है ये चीज़ पता होना चाहिए कि आखिर हमें कहाँ जाना है। मान लीजिए कि हमें जो है वो जाना अपने रिश्तेदार के घर था या अपनी बुआ के घर था, हम पहुंच जो है वो अपने पड़ोसी के घर में गए, तो हमें अपनी बुआ का घर पता होना चाहिए ना। तो सेम उसी तरीके से कोई ना कोई डायरेक्शन या कोई ना कोई एरिया या कुछ तो हम चुनेंगे। तो सेम वैसे ही जब इनको भी प्रक्षेपण स्थल का चुनाव जो किया जाता है तो कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी पड़ती है, अदरवाइज मिस्टेक हो सकती है। जैसे कि प्रक्षेपण स्थल जो है वो आबादी वाले क्षेत्रों से दूर और समुद्र के पास होना चाहिए, क्योंकि जो अधिकांश प्रक्षेपण स्थल होते हैं इसी कारण से जो है वो पूर्वी तट पर बनाए जाते हैं, क्योंकि पश्चिमी की ओर जो है वो महाद्वीप महाद्वीप जो है वो तुलनात्मक रूप से अधिक अधिक पाए जाते हैं। तो इसी कारण आपने ज़्यादातर जो है वो प्रक्षेपण स्थल देखे होंगे तो वो पूर्वी तटों पर बनाए गए हैं, इसीलिए उसका मेन रीज़न जो है वो यही है। ऐसा नहीं है कि पूर्वी तट जो है वो ज़्यादा पसंद आता है इसलिए पूर्वी तट में बना दिए। लेकिन एक अपवाद इसका ये भी है कि जो कजाकिस्तान का बैकानूर प्रक्षेपण स्थल है वो किसकी तरफ बनाया गया है, वो पश्चिम की तरफ बनाया गया है। अब आखिर उसे पश्चिम की तरह तरफ क्यों बनाया गया, क्या रीज़न या क्या कारण रहा होगा उसे पश्चिम पश्चिम की तरफ बनाने का? तो उसे पश्चिम की तरफ बनाने का बहुत सिंपल और मेन रीज़न ये था कि वहाँ पर अगर हम देखते हैं कि क्यों जो है वो पश्चिम के जो अवसंरचनात्मक विकास है वो तुलनात्मक रूप से कम हुआ। यानी हर जगह का एक विकास होता है ना, वहाँ पे अगर आप पॉपुलेशन की बात कर लीजिए, जैसे डेंसिटी हो गया, रिसोर्सेस या कुछ भी जो है, तो वो पश्चिमी स्थल पर अगर हम इधर अगर हम इधर तट की बात करते हैं, दूसरे तटों की अगर हम बात करते हैं तो तुलनात्मक रूप में विकास कम हुआ है। इसी कारण जो है वो पश्चिमी तट पर बेसिकली जो कजाकिस्तान का बैकानूर प्रक्षेपण स्थल था उसी लिए इसीलिए जो है उसे पश्चिम में बनाया गया। और जब अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के परिप्रेक्ष्य में जो शीत युद्ध के दौरान अमेरिका को ये भी भ्रम में रखने के लिए कि जब शीत युद्ध का टाइम पीरियड चल रहा था तो उस समय पे अमेरिका को भ्रम में रखने के लिए भी रूस के द्वारा जो है वो पश्चिम में प्रक्षेपण स्थल जो है वो चुनना उचित माना गया था। और इसीलिए ये स्ट्रेटजी जो है वो बेसिकली हमने रसिया से अडॉप्ट की, रसिया से चुनी कि एक्चुअल में उसने जो है वो पश्चिम में रखा था, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, सेम वैसे ही आ, सारा सिनेरियो था। तो यहाँ पर भी इस टाइप से फोकस किया गया कि शायद यहाँ पर भी किसी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। साथ ही प्रक्षेपण स्थल को भूमध्य रेखा के निकट रखा जाता है। अब क्यों रखा जाता है? ताकि जो भू समकालिक स्थानांतरण कक्षा में उपग्रह का प्रवेश जब करवाया जाए तो कम ऊर्जा यानी जो ईंधन है वो कम खर्च हो। उसके अलावा एक रीज़न और है जिसे शायद आप समझ सकते हैं कि हो सकता है कि आपको इसमें बिलीव ना हो, लेकिन गुरुत्वाकर्षण का जो सबसे कम वैल्यू जो होती है वो भूमध्य रेखा पर रहती है। इसी कारण जो है इन्हें भूमध्य रेखा के निकट ही इनका स्थानांतरण जो है वो करवाया जाता है। अगर पृथ्वी की बात करते हैं तो जब पश्चिम से जो अर्थ है, अगर जब वो पश्चिम से पूर्व की ओर गति करती है, जब पश्चिम से पूर्व की ओर रोटेट करती है इसीलिए उपग्रह जो है उनको भी पूर्व की ओर प्रक्षेपित किया जाता है, जिससे कि वो पृथ्वी की जो गति है, जो स्पीड है, उसे ग्रहण कर सकें। और यदि उपग्रहों को अगर मान लीजिए पश्चिम में प्रक्षेपित कर दिया जाए तो उन्हें कक्षा में स्थापित करने के लिए काफ़ी ज़्यादा ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी। आप सभी को पता है कि जैसे हम भी जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं तो हम भी इस तरीके से सोचते हैं ना कि जितना आ, कम से कम खर्चा हो आ, कम से कम रुपए खर्च करने पड़े और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें या ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेस हम गेन कर लें। तो सेम अभी इंडिया भी उसी कंडीशन में है। इंडिया के पास भी इतना ज़्यादा बजट वगैरह नहीं है कि वो प्रक्षेपण यान को अलग उसमें या ज़्यादा ऊर्जा जो है वो या ज़्यादा ईंधन जो है वो प्रयोग कर सके, क्योंकि अभी इंडिया के पास जो है वो सेम वैसे ही बजट प्रॉब्लम है, इतना ज़्यादा बजट नहीं है। प्रक्षेपण यान जो है वो प्रौद्योगिकी में अगर प्रक्षेपण यान की बात करते हैं तो तकनीकी विकास का मूल्यांकन जो है वो बेसिकली दो उसमें मूल्यांकन जो है वो दो रूप में किया जाता है। किस किस तरीके से? पहली जो है वो रॉकेट कितनी ऊंचाई में जाने में सक्षम। पहला जो बेसिस रखा जाता है वो रॉकेट कितनी ऊंचाई में जाने में सक्षम है और दूसरा जो है वो रॉकेट कितने भारी उपग्रह है, भारी उपग्रह ढोने में सक्षम है। बेसिकली ये दो चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा देखी जाती हैं, ठीक है। अब उसके बाद हमें देखना चालू करना है प्रमोचन यान। प्रमोचन यान में दो तरीके के प्रमोचन यानों को देखेंगे। पहला जो है वो साउंडिंग रॉकेट एंड दूसरा लॉन्चिंग रॉकेट। लॉन्चिंग रॉकेट में बेसिकली हम किसकी किसकी बात करेंगे? एसएलवी की बात करेंगे। एसएलवी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये इसलिए भी लिखते जा रही हूँ ताकि थोड़ा सा आपके दिमाग में रहे। इम्पॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। आज की क्लास जो है वो एकदम बहुत ध्यान से सुनिएगा, प्लस आने वाली अब जो भी स्पेस टेक्नोलॉजी में क्लासेस होंगी उनको बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद एएसएलवी के बारे में देखेंगे। एएसएलवी यानी augmented satellite launch vehicle, SLV लिख दे रही हूँ, समझ जाइएगा, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। उसके बाद पीएसएलवी की बात करेंगे। पीएसएलवी का फुल फॉर्म क्या होगा, दिमाग लगाइए, तब तक मैं लिख रही हूँ क्या होगा, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, इसे भी आप फुल फॉर्म इसका लिख लीजिएगा। एंड जीएसएलवी के बारे में, इन सभी के बारे में डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं, इसीलिए मैं लिखवा रही हूँ। सो बेसिकली ये इसका जो फुल फॉर्म है वो है geosynchronous satellite launch vehicle. And उसके बाद अलावा जो है वो आरएलवी देखेंगे, अब ये जो है ये बेसिकली आरएलवी, आरएलवी क्या होता है, रीयूजेबल, रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स होते हैं। सो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स क्या होते हैं, एक एक करके देखना चालू करते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं साउंडिंग रॉकेट से। साउंडिंग रॉकेट क्या होता है समझते हैं, फिर एक एक करके धीरे धीरे कहानी सभी के बारे में देखेंगे। तो फर्स्ट स्टार्टिंग जो है वो साउंडिंग रॉकेट से करना है। हिंदी में इन्हें परिज्ञापी रॉकेट बोला जाता है। ये परिज्ञापी रॉकेट क्या होते हैं, इसके लिए डार्क कलर ले लिया जाए, अदरवाइज दिखेगा ही नहीं। परिज्ञापी रॉकेट, परिज्ञापी रॉकेट क्या होते हैं, इनका प्रयोग जो है, ये परिज्ञापी रॉकेट का जो प्रयोग है वो बाह्य वातावरण से संबंधित जो भी अनुसंधान होते हैं, तो अनुसंधान के लिए जो है, जो भी यानी बाह्य वातावरण से संबंधित जो भी अनुसंधान होंगे उनके उद्देश्य को फुलफिल करने के लिए साउंडिंग रॉकेट्स का प्रयोग किया जाता है। यानी जो परिज्ञापी रॉकेट या जो साउंडिंग रॉकेट होते हैं ये एक या दो चरण वाले ठोस प्रणोदक युक्त रॉकेट होते हैं। इनमें जो प्रणोदक इस्तेमाल होता है वो ठोस प्रणोदक इस्तेमाल होता है, जिनका उपयोग जो है वो ऊपरी वायुमंडल क्षेत्रों का अध्ययन और अंतरिक्ष अनुसंधान करने के लिए किया जाता है। अब बेसिकली भारत में जो साउंडिंग रॉकेट्स थे इनकी जो पहली उड़ान थी वो कब की गई थी, 1963 में की गई थी। तो याद रखिएगा 1963 एक इम्पॉर्टेंट डेट है, जो कि कहाँ पे से की गई थी, टीईआरएस से की गई थी, यानी Thumba equatorial rocket launching station की स्थापना के बाद से ही इसे शुरू किया गया था। तो देखिए यहाँ पे साउंडिंग रॉकेट का मीनिंग जान लीजिए कि साउंडिंग रॉकेट का मीनिंग क्या है। यहाँ पे साउंड का मीनिंग ध्वनि से ना होकर जांच पड़ताल से होता है। वैसे जनरली अगर हम साउंड की बात करते हैं या आप अगर किसी से साउंड का मतलब पूछेंगे तो साउंड का मतलब लोग आपको जो है वो ध्वनि ही बताएंगे, बट यहाँ पर जो साउंडिंग रॉकेट्स होते हैं उनका जो मतलब है वो ध्वनि रॉकेट से नहीं होता, बल्कि यहाँ पर जो साउंड है उसका मतलब होता है वो जांच पड़ताल से। साउंड जो है ये एक पुर्तगाली वर्ड है जो कि सोंडा से बना है, जिसका मीनिंग होता है प्रोब, ठीक है। वहीं अगर देखें कि भारत में अपने अंतरिक्ष कार्यक्रम के स्टार्टिंग डेज में ही 1963 में तिरुवनंतपुरम के निकट थुम्बा से पहले जो है वो साउंडिंग रॉकेट को जो है वो प्रक्षेपण किया गया था, साउंडिंग रॉकेट। और स्टार्टिंग में मैंने आप सभी को बताया था कि जब हम जो स्टार्टिंग वाला हम फ़र्स्ट क्लास अपनी स्पेस टेक्नोलॉजी के देख रहे थे तो उसमें मैंने आप सभी को स्पेस टेक्नोलॉजी में बताया था कि जो हमने जब 1963 में जो अपनी थुम्बा से स्टार्टिंग की तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि हमने जो स्टार्टिंग है वो किससे की है? साउंडिंग रॉकेट से की है। अगर साउंडिंग रॉकेट की बात करते हैं या फिर अगर हम थुम्बा की बात करते हैं तो थुम्बा जो है वो भौगोलिक दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो बाहरी वायुमंडल और चुंबकीय विषुवत रेखा जो है उसके अध्ययन के लिए यहाँ पर जो एटमॉस्फेयर है वो एकदम कह सकते हैं कि रेलेवेंट है, उसी टाइप का है, एक बढ़िया एटमॉस्फेयर है। साउंडिंग रॉकेट अनुसंधान के क्षेत्र में भारत जो है वो सिर्फ़ साउंडिंग रॉकेट्स में इंडिया ने जो है वो सिर्फ़ अपने ही हेल्प नहीं किया, यानी अपने लिए ही कार्य नहीं किया है, बल्कि अदर कंट्रीज़ को भी सहयोग प्रदान किया है। भारत का जो पहला स्वदेशी साउंडिंग रॉकेट का जो प्रमोशन है वो 1965 में किया गया था, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि 1963 में जो तिरुवनंतपुरम के निकट थुम्बा से पहले साउंडिंग रॉकेट नाइक अपाचे का प्रक्षेपण किया गया था। तो एक्चुअली में नाइक अपाचे का प्रक्षेपण नो डाउट साउंडिंग रॉकेट यहाँ से प्रक्षेपण किया गया था, बट ये जो था ये एक अमेरिका निर्मित ये जो प्रक्षेपण था, ये नाइक अपाचे इसका नेम है, तो ये जो है ये अमेरिका के द्वारा प्रक्षेपण निर्मित किया गया था। बट मैं यहाँ पर आपको वो बता रही हूँ, ये 1965 में जो साउंडिंग रॉकेट भेजा गया वो भारत का पहला स्वदेशी साउंडिंग रॉकेट का प्रमोचन जो है वो 1965 में ही किया गया था, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। बाद में इसरो ने जो है वो रोहिणी नाम से साउंडिंग रॉकेट की एक श्रृंखला का विकास किया, जिसे जो है वो आर एच सेवेंटी फाइव यानी Rohini seventy five, Rohini hundred, Rohini one twenty five, two hundred, R H three hundred, M K two and R H five sixty five जो है ये एम के टू जो है वो इसमें सबसे ज़्यादा प्रमुख है। तो इतने सारे जो है उसके बाद साउंडिंग रॉकेट जो हैं वो यहाँ से लॉन्च किए गए। एक इंपॉर्टेंट वो हो जाता है। लेकिन देखिए जब हम कोई भी कार्य ना फ़र्स्ट टाइम करते हैं ना, तो वो फ़र्स्ट टाइम वाला फील प्लस उसके बाद सक्सेस होना उस चीज़ में, वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे लिए बन जाता है। एक हमारे लिए वो चीज़ जो है वो एक उपलब्धि हो जाती है। 2015 में जो है वो इसरो ने Thumba equatorial rocket launching station यानी टी ई आर एल से लगातार जो है वो लगभग हंड्रेड वे परिज्ञापी rocket R H two hundred का सफल प्रक्षेपण किया था। तो आर एच टू हंड्रेड का जो प्रक्षेपण किया गया था वो सफल प्रक्षेपण जो है वो 2015 में किया गया था, थुम्बा से ही किया गया था। एंड जो भारत का प्रथम परिज्ञापी रॉकेट जो था वो 75 लगभग जो था वो आ, मिलीमीटर व्यास था इसका, जो फर्स्ट जो परिज्ञापी रॉकेट था। अगर प्रेजेंट टाइम में बात करते हैं, जो प्रेजेंट टाइम में कौन कौन से साउंडिंग रॉकेट जो है वो वर्क कर रहे हैं, क्या सीरीज़ है वो, चलिए सीरीज़ भी मैं आपको एक ड्रॉ करके इसमें बता देती हूँ। तो ये वो साउंडिंग रॉकेट्स हैं, यानी प्रेजेंट टाइम वर्किंग जो आज भी प्रेजेंट टाइम में वर्क कर रहे हैं। तो एक तरफ हम यान की बात करेंगे जिसमें पेलोड की बात करेंगे, पेलोड जो बात करेंगे वो हमारा हंड्रेड किलोग्राम में, प्लस ऊंचाई की बात करेंगे। जब हम ऊंचाई की बात करेंगे तो किलोमीटर के बेसिस पे करेंगे, पर्पस की बात करेंगे यानी उद्देश्य की बात करेंगे कि इसका क्या पर्पस है, और लॉन्च पैड के बारे में बात करेंगे। तो इन सभी के बारे में R H two hundred series है plus R H three hundred जो कि एम के टू सीरीज़ है, and R H five hundred जो है ये भी एम के टू सीरीज़ है। अभी ये क्या है, सॉरी ये फाइव सिक्सटी हो जाएगा। ये क्या सीरीज़ है, किस तरीके की है, सभी बात करेंगे। तो इनकी जो पेलोड क्षमता है आर एच टू हंड्रेड की वो टेन है, आर एच थ्री हंड्रेड की सिक्सटी है, and R H five hundred की जो पेलोड क्षमता है वो हंड्रेड है। ये पेलोड क्षमता क्या होती है, किस प्रकार से, वो पूरा हमने डिफेंस टेक्नोलॉजी में मैंने आपको पूरा डिटेल में पूरा अच्छे से एकदम पूरा बताया था। अगर ऊंचाई बात करते हैं आर एच की जो है टू हंड्रेड की एट्टी किलोमीटर है, वहीं आर एच थ्री हंड्रेड की वन सिक्सटी किलोमीटर है, and R H five sixty की जो है वो फोर सेवेंटी किलोमीटर है। इसका उद्देश्य जो है वो मौसम संबंधी अध्ययन है, यानी किस कारण से इसे वो किया गया, तो मौसम संबंधी अध्ययन। वहीं आर एच थ्री हंड्रेड का जो प्रयोग है वो एरोनॉमी के लिए किया जाता है, and R H five sixty का प्रयोग भी एरोनॉमी के लिए ही किया जाता है, एरोनॉमी। लॉन्च पैड, ये आर एच टू हंड्रेड का जो लॉन्च पैड था वो थुम्बा था, एंड इसका जो था वो एस डी एस सी सार था, एंड इसका भी एस डी एस सी सार ही था। तो बेसिकली ये इनके लॉन्चिंग रॉकेट रहे हैं। अब हमें जो है वो satellite development programme of India देखना है कि किस तरीके से सैटेलाइट प्रोग्राम जो है वो चलाया जाता है, किस तरीके से वर्क करता है। तो सभी के बारे में एक एक कहानी जो है वो हमें देखनी है। यानी भारत का उपग्रह प्रक्षेपण विकास कार्यक्रम, satellite launch development programme of India, इसके तरीके से किनका किनका प्रयोग किया गया, किस तरीके से किया गया, चलिए एक एक करके कहानी देख।
भारत में जो प्रक्षेपण यान के विकास की जो कार्यक्रम की शुरुआत थी ना, वो 1970 के दशक में की गई थी। याद करिए स्पेस टेक्नोलॉजी की फ़र्स्ट क्लास, जिसमें मैंने आप सभी को ये बताई थी, ये बात ऑलरेडी मैंने बताई थी कि भारत में जो प्रक्षेपण यान है उनके विकास के कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो 1970 के दशक में ही प्रारंभ हो गई थी। वहीं प्रथम प्रायोगिक प्रक्षेपण यान जो है वो जो है वो एस एल वी थ्री को जो है वो 1979 में ही प्रक्षेपित किया गया था। इससे संबंधित संस्करण S L V D three का प्रमोचन 1992 में सफलतापूर्वक किया गया था। वहीं उपग्रह प्रक्षेपण यान की अगर हम बात करते हैं तो उपग्रह प्रक्षेपण यान कार्यक्रम में आत्मनिर्भरता प्रदान करने के लिए ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचन यान यानी पी एस एल वी और भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रमोचन यान जी एस एल वी के संचालन के साथ ही भारत में प्रमोचन यान प्रौद्योगिकी ने स्टार्टिंग में, अभी हम आगे बात करेंगे P S L V G S L V के बारे में, इनके सभी चरणों के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से कार्य करते हैं, कैसी कहानी है सारी, तो उनके बारे में ही हम देखेंगे आगे। तो अगर हम बात करते हैं तो ये कार्य जो था, क्योंकि अभी हम स्टार्टिंग में कार्य देख रहे हैं कि किस तरीके से कार्य किए गए, तो स्टार्टिंग अगर हम देखिए, हमने बात की थी ना कि जो स्पेस टेक्नोलॉजी है या जो स्पेस में हमने शुरुआत जो है, अगर हम अदर देशों की बात करते हैं तो जहाँ पर जो अदर कंट्रीज थी वो मून में भी लैंडिंग कर चुकी थी, वहाँ पर ह्यूमंस भेजने की तैयारी चल रही थी, लोग उसमें परीक्षण कर रहे थे। एंड उस टाइम पीरियड में अगर हमारे यहाँ या इंडिया की हम बात करते हैं तो शुरुआत की जा रही थी, बिगनिंग की जा रही थी। लेकिन जब बिगनिंग हुई तो बहुत ही शानदार बिगनिंग हुई, बहुत ही अच्छे से हुई और हमने काफ़ी जल्दी जो है वो इसमें सफलताएँ भी गेन। तो इसरो की बात करें अगर, तो इसरो जो है वो वायुमंडलीय अनुसंधान और अन्य वैज्ञानिक खोजों के लिए जो है वो भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक समुदाय के सहयोग से पेलोड के प्रक्षेपण के लिए जो है वो रोहिणी श्रृंखला भी, रोहिणी श्रृंखला हमने देखी ना, तो रोहिणी श्रृंखला के साउंडिंग रॉकेट्स का भी निर्माण करता है। तो जो इसरो है, जो वायुमंडलीय अनुसंधान और जो अन्य वैज्ञानिक खोज हैं वो तो इसरो के द्वारा की ही जाती हैं, लेकिन वैज्ञानिक समुदाय जो बना हुआ है उसी की हेल्प से पेलोड के प्रक्षेपण के लिए रोहिणी रोहिणी श्रृंखला के जो भी साउंडिंग रॉकेट्स हैं उनका निर्माण किया गया। भारत के उपग्रह प्रक्षेपण जो है अभियान मुख्यतः जो है वो दो दौर थे। मुख्यतः अगर हम देखते हैं जो कि 1979 एंड 80s में जो है ये प्रारंभ हुआ था। पहला दौर जो था ये एक्सपेरिमेंटल था। जब भी हम कोई भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं या कोई भी कार्य फ़र्स्ट टाइम करते हैं तो वो हमारा एक्सपेरिमेंटल वर्क होता है। हम उसमें एक्सपेरिमेंट करते हैं कि क्या इस चीज़ को हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो ये देखने का प्रयास जो है वो हमारा किया जाता है। तो पहला दौर जो था वो एक्सपेरिमेंटल दौर था, जिसमें एस एस एल यानी एस एल वी थ्री और एस एस एल वी कार्यक्रम की ही हेल्प से जो है वो रॉकेट डिज़ाइन मिशन डिज़ाइन, ठोस प्रणोदन प्रौद्योगिकी और हार्डवेयर आदि क्षमताओं का विकास हुआ था। जबकि दूसरा मिशन जो था वो ऑपरेशनल था। अब पहली बार हमने कोई भी कार्य जो है वो सीख लिया तो अब हमेशा उसे लागू करते हैं। जैसे हम कोई भी कार्य एक बार करते हैं, उसमें हमने अपने अनुभव ले लिए, देख लिया, सीख लिया, अब तो उसके बाद जो है वो हम उसको कार्य को देखते, समझते या सोचते नहीं, अब डायरेक्ट जो है हम उस कार्य को लागू करते हैं या डायरेक्टली जो है वो करना चालू करते हैं। तो बेसिकली फ़र्स्ट फ़ेज़ जो था वो 1979 टू 80 के दौर में आरंभ होता है। जो पहला फ़ेज़ एक्सपेरिमेंटल था, हमने एक्सपेरिमेंट्स करने चालू किए, चलो बनेगा तो बनेगा, नहीं बना तो कोई बात नहीं, पूरे तरीके से तो नहीं बिगड़ेगा ना, नहीं बना तो कुछ तो अनुभव मिलेगा। इसीलिए कहा जाता है कि हमेशा कहा जाता है कि आप जो है वो हमेशा अपना जो भी कार्य है कर्म करते रहिए, अपनी जो मंजिल है उसे पाने के लिए कोशिश करते करते रहिए। मंजिल मिले ना मिले अलग बात है, लेकिन तजुर्बा तो मिल ही जाएगा ना, कहा जाता है ना, आप सभी ने सुना होगा। तो इसीलिए जो है फर्स्ट हमने फ़ेज़ जो है वो एक्सपेरिमेंटल रखा, देन ऑपरेशनल रखा। जब वो फर्स्ट फ़ेज़ हमें लगा कि पूरे तरीके से कंप्लीट हो गया, पास हो गया, तो फिर हमने दूसरा फ़ेज़ चालू किया। और उसी ऑपरेशनल फ़ेज़ में ही ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान जो पीएसएलवी, साथ ही जीएसएलवी का विकास, पीएसएलवी एंड जीएसएलवी दोनों का विकास किया गया। पीएसएलवी यानी कि ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान एंड जीएसएलवी भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान, इन दोनों का विकास जो है वो किया गया। अब बात करते हैं भारत के उपग्रह प्रक्षेपण अभियान की, यानी satellite launch missions of India किस प्रकार से लॉन्च किए गए, क्या कार्य करते हैं, सभी के बारे में एक एक कहानी एक एक करके जो है वो कहानी जानना चालू करते हैं। तो फर्स्ट जो हमें जानना है कहानी वो एसएलवी के बारे में जानना है, यानी हम जो है ये लॉन्चिंग रॉकेट में यानी लॉन्च मिशंस क्या क्या रहे हैं इंडिया के, उनके बारे में देख रहे हैं। तो पहला जो है वो एसएलवी के बारे में देखना है, उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। पहले इसे जानते हैं कि सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता क्या है। तो ये जो है ये भारत का पहला प्रायोगिक उपग्रह प्रमोचन यान है। जो एसएलवी है ये भारत का पहला प्रायोगिक उपग्रह प्रमोचन यान है।
एसएलवी के द्वारा जो है लगभग 40 किलोग्राम के उपग्रह को लियो में स्थापित किया गया, जो लो अर्थ Orbit है उनमें स्थापित किया जा सकता है। भारत में उपग्रह प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी का जो विकास कार्यक्रम था वो 1979 में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निर्देश निर्देशन में, यानी उनके ही गाइडेंस में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो था उसी के निर्देशन में, उसी के गाइडेंस में 1979 में यह कार्यक्रम स्टार्ट होता है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। देन उसके बाद जो है उपग्रह प्रक्षेपण यान थ्री यानी एस एल वी थ्री जो था ये भारत का पहला प्रायोगिक उपग्रह प्रक्षेपण यान था, यानी इससे जो है पहला प्रायोगिक। उसके बाद जो है यानी 18 जुलाई 1980 में सफलतापूर्वक शार केंद्र श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित करके रोहिणी उपग्रह साथ ही में आर एस वन को जो है वो कक्षा में स्थापित किया गया। तो बेसिकली ये जो है ये एस एल वी जो होता है ये चार चरणों की रॉकेट प्रणाली होती है, चार चरणों की रॉकेट प्रणाली होती है जिनका प्रयोग जो है वो हर एक चरण में ठोस ईंधन का प्रयोग किया जाता है। जितने भी इसके प्रयोग होते हैं यानी जो साथ ही में इससे पहले अगस्त 1979 में एस एल वी थ्री का जो प्रयोगात्मक उड़ान है वो केवल आंशिक रूप से ही सफल हो पाई थी, बहुत ज़्यादा अच्छे से इसे सफलता नहीं मिली थी। लेकिन एस एल वी थ्री जो है वो 22 मीटर ऊंचा 17 टन वजन का चार चरण वाला प्रक्षेपण यान था। वही अभी मैंने बताया ना कि एस एल वी में कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं, इसीलिए जो एस एल वी थ्री थी उसका वजन जो था वो 17 टन वजन था और चार चरण थे इसमें, और इसके चरणों में ठोस ईंधन का प्रयोग होता था, तो याद रखिए। साथ ही में ये 40 किलोग्राम भार वाले श्रेणी के पेलोड को पृथ्वी की निम्न कक्षा यानी लियो में स्थापित करते हैं। लियो मतलब लो अर्थ Orbit में स्थापित करते हैं, ठीक है। अब अच्छे से समझ में आया कि क्या है इसकी कहानी। वहीं अगर हम इसमें आगे देखते हैं तो इसमें जो है वो संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी ए एस एल वी। अब ए एस एल वी किस तरीके से कार्य करता है उसके बारे में देखते हैं कि ए एस एल वी क्या है। ए एस एल वी जो है ये संवर्धित यानी ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान। ये जो है ये बेसिकली भारत का दूसरा यानी सेकंड प्रायोगिक उपग्रह प्रमोचन यान है। तो एस एल वी थ्री के प्रक्षेपण के बाद भारत ने जो है ये संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान विकसित करने की कोशिश की, क्योंकि हमेशा याद रखिए कि जब हम किसी एक चीज़ में सफलता हासिल कर लेते हैं या किसी हम एक चीज़ में सफल हो जाते हैं तो हम हमेशा कोशिश करते हैं कि हम दूसरे चीज़ में या दूसरे उसमें भी सफलता हासिल कर लें। इसके अंतर्गत जो है वो चार विकासात्मक उड़ानें आयोजित की गई। इसमें फोर जो थी वो उड़ानें आयोजित की गई थी। पहली विकासात्मक उड़ान जो थी वो 24 मार्च 1987 को, दूसरी जो थी वो 13 जुलाई 1988 को संपन्न की गई थी। इसमें से जो पहली और दूसरी जो उड़ान थी वो जो है ये विफल रही थी, बहुत अच्छे से सफल नहीं हो पाई थी। साथ ही में 20 मई 1992 को S L V D three को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित करके S R O S S C यानी 106 किलोग्राम को अंतरिक्ष कक्षा में स्थापित किया गया था। इसमें जो थी वो सफलता जो थी वो हाथ लगी थी, हम कह सकते हैं। अब बेसिकली जो ए एस एल वी होती है, इनका जो भविष्य में प्रमोचन यान से संबंधित जो जरूरी तकनीकें हैं उनका प्रदर्शन और परीक्षण करना जो था वो इनका मेन पर्पस था। ये जो है बेसिकली अगर हम इसमें बात करते हैं तो ये पांच चरणों का उपग्रह प्रमोचन यान है, जिसमें इसमें भी ठोस ईंधन का ही प्रयोग किया जाता है। ये बेसिकली जो है अगर हम बात करते हैं ए एस एल वी के बारे में, ए एस एल वी जो है वो 150 किलोग्राम के उपग्रह लगभग 400 किलोमीटर की कक्षा में स्थापित कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें ए एस एल वी के द्वारा, ए एस एल वी ने पहली बार जो है वो किसे S R O S S one नामक सुदूर संवेदी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया था। तो ए एस एल वी ने पहली बार जो है वो S R O S S one नामक एक, ये जो क्या है कि एक सुदूर संवेदी उपग्रह है। बेसिकली ये एक सुदूर संवेदी उपग्रह है जिसको पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया गया। ठीक है, कहानी समझ आई ए एस एल वी की। अब उसके बाद जो नेक्स्ट कहानी है ये ऑलरेडी इसमें है, ये पांच चरणों वाला प्रक्षेपण यान था जो ठोस ईंधन से चलता था। 4 मई 1994 को प्रक्षेपित A S L V D four ने S R O S S C two को कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया। तो ऑलरेडी ये कहानी थी, चलिए मैंने देखी ही नहीं थी, कोई बात नहीं। अब उसके बाद नेक्स्ट बात करनी है हमें पी एस एल वी के बारे में, यानी polar satellite launch vehicle. P S L V के बारे में देखते हैं कि पी एस एल वी क्या है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल क्या होता है, किस तरीके से वर्क करता है, सभी के बारे में देखते हैं। हिंदी में इसे ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान बोला जाता है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से ये बेसिकली कार्य करता है। तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के बारे में बात करें तो बेसिकली जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है ये भारत का पहला कार्यरत उपग्रह प्रमोचन यान है। ये जो है बेसिकली ये चार चरण, बेसिकली इसमें जो है चार चरणों की इस प्रमोशन यान प्रणाली में पहले और तीसरे चरण में जो है वो ठोस ईंधन का प्रयोग होता है। दूसरा और जो चौथा चरण होता है इसमें जो है वो तरल ईंधन का प्रयोग होता है। किस तरीके से कार्य करता है? तो उपग्रह प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी का विकास जो है वो उच्च स्तर पीएसएलवी के साथ शुरू किया गया। इसके प्रक्षेपण का जो पहला यानी जो प्रयास है या कदम है ना, वो कब रखा गया? 1993 में पीएसएलवी डी वन के रूप में रखा गया। जो पहला कदम था ना वो पीएसएलवी डी वन के रूप में रखा गया। लेकिन चौथे चरण में खराबी आने के कारण प्रयोग जो था वो सफल नहीं हो पा हो पाया, विफल हो गया। क्यों? क्योंकि बेसिकली इसमें जो है वो कितने चार चरण हैं, तो चौथे चरण में जो थी वो तीन चरण जो है उसमें बहुत अच्छे से कार्य हुआ, सभी कुछ हुआ। लेकिन जो चौथा चरण था, चौथे चरण तक आते आते इसमें जो है चौथे चरण में आने के कारण कुछ चौथा चरण जब आया तो उसमें कुछ खराबी आ गई और फाइनली जो है वो 1994 में पीएसएलवी डी टू के द्वारा आईआरएस पी टू को सफलतापूर्वक ध्रुवीय कक्षा में स्थापित किया गया। बेसिकली पीएसएलवी जो होता है, पीएसएलवी जो है ये चार चरण वाला रॉकेट होता है, फोर, जिसमें पहला और तीसरा यानी फर्स्ट एंड थर्ड जो चरण होते हैं, फर्स्ट चरण एंड थर्ड चरण, इनमें ठोस ईंधन का प्रयोग होता है। बल्कि जब जो सेकंड एंड फोर्थ होता है, सेकंड एंड जो फोर्थ चरण है, इसमें जो है वो द्रव्य ईंधन का प्रयोग किया जाता है। वहीं तरल नोदन प्रणाली जो है वो इसे किसी भी बिंदु पर नियंत्रित करने में सहायक होती है और पीएसएलवी जो है वो 1750 किलोग्राम भार तक के उपग्रहों को 600 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो सूर्य तुल्यकालिक ध्रुवीय कक्षा होती है उनको प्रक्षेपित करने में पीएसएलवी जो है वो सक्षम होती है। वहीं बात करें पीएसएलवी जो है वो इसके अलावा 1425 किलोग्राम तक का भार जो है वो उपग्रहों को भूतुल्यकालिक स्थानांतरण कक्षा यानी जीटीओ में प्रमोचित करने में सक्षम होती हैं। वहीं पीएसएलवी की विश्वसनीयता जो है वो काफी ज्यादा उत्कृष्ट है और इसरो जो है वो वैश्विक अंतरिक्ष एजेंसियों में इस प्रक्षेपण यान के मामले में विशेषज्ञ का दर्जा भी हासिल कर चुका है। तो ये भी एक कहीं ना कहीं जो है ये बहुत एक अच्छी और बड़ी उपलब्धि है। वहीं अगर पीएसएलवी की बात करें तो पीएसएलवी को सतत रूप से आईआरएस सीरीज के अलग-अलग जो उपग्रह हैं उनको निम्न भूकक्षा में स्थापित करने के कारण वर्क हॉर्स ऑफ इसरो का खिताब भी मिला हुआ है। किसका? यानी जो आईआरएस सीरीज के जो अलग-अलग उपग्रह हैं। ये एक बढ़िया इंटरेस्टिंग फैक्ट है, देखिए एग्जाम में नो डाउट कि नहीं पूछा जाएगा, बट पता होना चाहिए थोड़ा सा, हमें भी अपने देश के बारे में पता रहना चाहिए ना एक नागरिक होने के कारण कि क्या अचीवमेंट्स है आखिर हमारी। तो भूकक्षा में वर्क हॉर्स ऑफ इसरो का खिताब मिला हुआ है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी एक अच्छा हम कह सकते हैं कि एक अच्छा इनिशिएटिव प्लस एक अच्छी चीज़ थी जो इसरो को मिली। तो चलिए उसके आगे देखते तो गाइस आज की क्लास में यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में जो हमारा डिस्कशन होगा वो हम बेसिकली पीएसएलवी के संस्करण से स्टार्ट करेंगे। सो आज की क्लास में यहीं तक रखते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी डाउट है तो ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much. Plus sessions को लाइक करिए, शेयर करिए एंड Bhatner IAS का ऐप ज़रूर डाउनलोड करिए क्योंकि सारे मटेरियल, नोट्स सब कुछ आपको वहीं पर मिलेगा। सो uh, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye सभी को।